दोस्तो मैं आपकी मेमोरी का टेस्ट करूँ गा तो इस पिच्चर को ध्यान से देखे अब इस पिच्चर को ध्यान से देखे और अब इस पिच्चर को ध्यान से देखे और अब इन सभी पिच्चरों को ध्यान से देखे और बताएं कि आपने कौन से वाला शूद देखा था दोस्तो आपने C वाला शूज देखा था अब इन सभी कैप को ध्यान से देखे और बताएए कि आपने कौन से वाली कैप देखी थी दोस्तो आपने B वाली कैप देखी थी अब इनी सभी बैक को ध्यान से देखे और बताएए कि आपने कौन सा बैक देखा था दोस्तो आपने B वाला बैक देखा था अब इन सबी क्लोथ को ध्यान से देखे और बताईए कि आपने कौन से वाला क्लोथ देखा था दोस्तो आपने D वाला क्लोथ देखा था चलिए अगली पहली देखते हैं दोस्तो आपको तीन पिच्चर दी गई हैं और चार औपशन दिये गए हैं आपको इन तीनों पिचर को ध्यान से देखना है और एक कार की ब्लेंड का नाम गेस करना है और दोस्तों वो जो कार का नाम है वो इनी चार औपशन में से कोई एक है तो ध्यान से सोचे और अपना आंसर मुझे कमेंट कीजिए दोस्तो आपने देखा हुआ कि जो पहली पिच्चर है वो बक्की है और जो स्टेकिन पिच्चर है वो एक ही है और जो लास्ट पिच्चर है वो टी की है जिसे मिलाकर हम बुगाटी कह सकते हैं तो इन सभी चार ओप्षन में से जो C वाल ओप्षन है वो करेक्ट है और बताईए कि कितने सरकल का यूज करकर इस कैट की पिच्चर को कम्पलीट किया गया है। ध्यान से देखे और अपना अंसर मुझे कमेंट कीजिए। दोस्तो इस डोरगी जो की होगी वो सी वाली की होगी।